रिलेटेड हम लोग यहाँ पे आज डिस्कशन करने वाले हैं। एंड ये जो प्रोडक्ट्स है हमारे बिजनेस को you know और ज़्यादा ग्रेट करने के लिए, अचीवमेंट्स के लिए बहुत ही अच्छे से हेल्पफुल हो सकते हैं, राइट। एंड हमारा ये जो सेशन है ये फेसबुक लाइव भी हो चुका है, तो आप लोग अपने टीम मेंबर्स को भी शेयर कर सकते हैं कि जो पर्सन अगर फेसबुक से भी ज्वाइन करना चाहते हैं वो फेसबुक के थ्रू भी ज्वाइन कर सके, राइट। सो, जिस वजह से वी कैन से हमारा आज का जो बेसिकली यहाँ पे सेशन रहने वाला है, टॉपिक रहने वाला है, वो काफी ज्यादा अमेजिंग भी रहने वाले हैं, राइट। सो सबसे पहला जो हमारा प्रोडक्ट रहेगा जो काफी ज्यादा इनकी you know इनकी फीडबैक बहुत ही ज्यादा है एंड इनके फीडबैक्स के साथ साथ इनके असर भी बहुत ही अच्छे खासे हैं। सो, सबसे पहला है one of the best ever product which is Kaipo vitamin C face wash. और ये जो विटामिन सी फेस वॉश है हंड्रेड एम एल के देखने को मिलेंगे एंड इनके बेनिफिट्स जो है इसमें vitamin C and strawberry extract add on किए गए हैं। If we have to talk about the benefit, अगर हम यहाँ पे बेनिफिट्स के बारे में बातें करें, क्योंकि जब भी हम चाहे फील्ड वर्क पे चाहे चाहे you know prospecting counselling करें, सबसे ज़्यादा नेसेसरी है, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है कि अगर हम इनके बेनिफिट्स को, इसके की की वर्ड्स जो है, की तो सबसे पहला रहेगा इज ज़्यादा इम्पोर्टेंट एंड वो रह काम करते हैं। इनके साथ साथ डेड स्किन सेल्स को रिमूव करने के साथ साथ हम लोग यहाँ पे ये भी बोल सकते हैं कि ये हमारे लिए बहुत ही अच्छे से वर्क करेंगे क्योंकि ये इवन स्किन टोन बनाए रखने का काम करती है। हमारे स्किन को जो पूरा बहुत ज्यादा डस्ट पोल्यूशन आ गए हैं, इससे हमारे स्किन में ये हेल्दी, हमारे स्किन को हेल्दी रखते हैं क्योंकि इसमें विटामिन सी एक्सट्रैक्ट पाए गए हैं और विटामिन सी ऐसे भी एंटी एजिंग प्रॉपर्टीज काफी अच्छी खासी होती है, जिसके वजह से एज से ज्यादा और पहले फाइन लाइन्स रिंकल्स ना हो। स्किन को काफी ज्यादा क्लियर रखने का काम करते हैं एंड ये काफी ज्यादा हेल्पफुल भी है हमारे लिए, हमारे स्किन को डल से स्किन को रिफ्रेश करने का काम करेंगी और ये इम्प्योरिटीज को भी दूर करने के लिए हाईली रिस्पॉन्सिबल होते हैं। So what we can see, हम लोग यहाँ पे ये देख सकते हैं इनके जो हीरो इंग्रेडिएंट है इस प्रोडक्ट का, हर प्रोडक्ट का हीरो इंग्रेडिएंट जो रहता है, इसमें इनका जो हीरो इंग्रेडिएंट है विटामिन सी है।
विटामिन सी जिनकी भी आई बिलीव हर किसी की हंड्रेड परसेंट लोगों की यही चाहत होती है कि हमारा जो भी चेहरा का कलर हो, बस हमारा चेहरा का कलर एकदम क्लीन हो, साफ हो और बहुत ज्यादा ग्लोई और शाइनी रहे, राइट। सो ये हमारे स्किन को लाइटन ब्राइटन करने का काम करते हैं। इसमें स्ट्रॉबेरी एक्सट्रैक्ट भी है। सो स्ट्रॉबेरी बेसिकली लाइटन करते हैं हमारे स्किन के टोन को। बाहर बहुत ज़्यादा डस्ट पोल्यूशन की वजह से, धूप के वजह से हमारे स्किन जो डार्क होने लग गए, डैमेज होने लग गए हैं, ये उनसे हमें प्रिवेंट करती हैं। इसमें ऑरेंज एक्सट्रैक्ट है, आ, संतरे का हम लोग बोल सकते हैं, एक्सट्रैक्ट हम लोग बोल सकते हैं। सो, जिसके वजह से ये करेक्ट करते हैं ऑयल बैलेंस हमारे स्किन में। इनफैक्ट इनके सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है विटामिन सी है, ऑरेंज जो है, इनके एक्सट्रैक्ट एड ऑन किए गए हैं। जिनके भी चेहरे में जो दाग होने लग गए हैं, दाग दिखने लग गए हैं, डेली डेली इसको यूज करेंगे एंड uh, इनके मॉइस्चराइजर के साथ सही से, ये बहुत ही ज्यादा अच्छे से दाग को लाइटन करने का काम करते हैं। जिस तरह से फेस वॉश करते हैं वैसे ही करना है। चेहरे को वेट करके थोड़ा सा फेस वॉश हाथ में लेके पूरे फेस में आप अच्छे से लगा सकते हैं। इस तरह से आपने हेल्प करना है। और अगर आप चाहते हैं कि आपको बहुत जल्दी और बहुत अच्छा रिजल्ट मिले तो हर चीजों को यूज करने का तरीका होता है एंड आई बिलीव आप लोगों को जरूर याद भी होगा। एक बार हमने बहुत बार हमने पहले डिस्कशन भी की हुई है, जब भी हम फेस वॉश यूज करेंगे या क्रीम यूज करेंगे, अगर डायरेक्टली हैंड से ही यूज कर रहे हैं, थोड़ा सा हाथ में लेके प्रोडक्ट को, और बहुत पूरे हाथों में नहीं लगाना है, सिर्फ फिंगर टिप में थोड़ा सा लेके जस्ट हल्का सा इमल्सीफाई करना है। मतलब आप अपने प्रोडक्ट को एक्टिवेट कर रहे हैं ताकि हम अपने स्किन में लगाए अच्छे से तो बहुत अच्छे से रिजल्ट दे। डायरेक्ट लेके ऐसे ही लगाने लग जाएंगे, ऐसा नहीं कि असर नहीं करेगा, करेगा, लेकिन वो एक्टिवेट नहीं हुआ है बहुत अच्छे से। सो, इस वजह से थोड़ा सा हाथ में लेके हमने थोड़ा सा एक्टिवेट करना है, मिलाना है हाथ में, उसके बाद चेहरे पे लगाना है, वो और ज्यादा अच्छे से असर करता है, राइट। ये एक बार आप जरूर, एक बार आप बिना ऐसे मिलाए हुए आप इतने टाइम से अगर लगा रहे होंगे, आप एक महीने बस इस तरह से मिला के अपने चेहरे पे लगाइए, आपको पूरा डिफरेंसेस देखने को मिल जाएगा, राइट। इनके साथ साथ यहाँ पे इजीली ये सारी चीजें देखेंगे और अच्छे से फेस वॉश करने के बाद अपने चेहरे को पानी से धो लेना है। उसके बाद जो मॉइस्चराइजर आपको लगाने का है आप वो लगा सकते हैं। सेकेंड जो प्रोडक्ट के बारे में हम लोग यहाँ पे देखेंगे which which is papaya scrub. और ये पपाया स्क्रब काफी ज्यादा एनहेंसिंग uh, इसको हम लोग बोल सकते हैं, क्योंकि ये स्कार्स को दूर करते हैं, जो दाग धब्बे हैं उनको, डेड स्किन सेल्स को ये रिमूव करते हैं, ताकि जिसकी वजह से हमारे जो न्यू सेल है वो बहुत अच्छे से एक्टिव रहे, बहुत अच्छे से हेल्दी रह सके, कोई दिक्कतें ना हो।
ऑल टाइप स्किन के लिए है और इनके साथ साथ इनके जो हीरो इंग्रेडिएंट इसके अंदर एड ऑन किए गए हैं, पाए गए हैं, जो कि है इसमें हनी एक्सट्रैक्ट है, शहद जिसको हम लोग बोलते हैं, राइट। सो हनी जो है बेसिकली अगर जिन लोगों को लगता है कि उनका स्किन में शाइन नहीं है, ग्लो नहीं है, बहुत रूखा सूखा सा चेहरा दिखने लग जाता है, हमारा चेहरा क्लीन नहीं दिख रहा है, साफ नहीं दिख रहा है, शहद उनके लिए बहुत अच्छे से असर करता है। सो इसमें शहद का एक्सट्रैक्ट है, पपाया एक्सट्रैक्ट है इसमें, सो uh, पपीता जिसको हम लोग बोलते हैं, तो इसमें पपाया एक्सट्रैक्ट जो है ये बहुत ही मार्वलस वे में काम करता है। पपाया में इजीली uh, अगर हम लोग बोले इतने अच्छे पैपिन एंजाइम जो पाए जाते हैं, जैसे ही आप इस स्क्रब को यूज करेंगे आपको उसी टाइम ही ये देखने को मिलेगा कि आपका फेस बहुत क्लीन हो गया है, साफ लग रहा है और बहुत स्मूथ सा लग रहा है। टच करने से बहुत अच्छे से ये हेल्प भी करते हैं, राइट। इनके साथ साथ यहाँ पे हम लोग ये भी बोल सकते हैं कि इसमें ओटमील एक्सट्रैक्ट भी एड ऑन किए गए हैं। ओटमील बेसिकली स्किन को बैलेंस करने का काम करता है, सूद करता है, सॉफ्ट करता है एंड ये रेडिएंट ग्लो भी बनाए रखने का काम करते हैं। हमने क्या करना है, एक चीजों का हमेशा ध्यान देना है स्क्रब यूज करने के टाइम, चाहे कोई भी हो, चाहे बड़े लोग हो, छोटे लोग हो, कोई भी हो, अगर चेहरे में बहुत पिंपल है तो पिंपल्स के दौरान आप कभी भी स्क्रब मत करिएगा, ये हाईली रिकमेंड है, कोई भी स्क्रब हो, क्योंकि स्क्रब में थोड़ा सा ग्रेनुल्स होता है, बहुत पिंपल है तो पिंपल के अंदर पूरा पस भरा हुआ है तो पिंपल बर्स्ट हो सकता है, फूट सकता है, राइट। सो जिस वजह से बहुत पिंपल होगा तो आप स्क्रब नहीं करेंगे, एक से दो ही पिंपल होंगे तो आप उतने जगह को छोड़ के बाकी पूरे फेस में, नेक में आप स्क्रब कर सकते हैं। स्क्रब हमेशा गीले चेहरे पे ही करना है, गीले स्किन पे ही करना है, राइट, क्योंकि उसमें थोड़ा दरदरापन रहता है, ग्रेनुल्स होते हैं, इसी वजह से हमारे डेड स्किन बहुत अच्छे से जाते हैं, राइट। इनके ग्रेनुल्स इतने ज्यादा पतले हैं जो कि हमारे स्किन को ये खराब नहीं करते हैं। अगर आप मार्केट के you know scrub देखेंगे, उनके कुछ कुछ जो ग्रेनुल्स होते हैं इतने ज्यादा रफ रहते हैं, एकदम वो बालू के जैसा, you know sand के जैसा वो रहता है, उससे चेहरे बहुत स्क्रैच भी होने लग जाते हैं, दिक्कतें होने लग जाती हैं। सो इट्स बेटर कि आप ये वाला स्क्रब यूज कर सकते हैं। और ये जो पपाया स्क्रब है ये पूरा आपको जेल बेस में आप स्क्रब इसको बोल सकते हैं, ये पूरा जेल बेस रहेगा। पपीता का जो you know कैसे पका हुआ पपीता का जो पल्प रहता है वो पूरा वैसा पल्पी जैसा दिखेगा और जेल फॉर्म में दिखेगा और इनके साथ साथ पूरा वैसा ही उसका स्मेल भी रहता है, राइट। सो ये बहुत ही ज्यादा अच्छे से हमारे स्किन के लिए वर्क करेगा। और मैं एक ट्रिक भी बताऊं, क्योंकि ये Uh, ये मेरे लिए पर्सनली बहुत अच्छे से वर्क किया है राइट सो ये एक इस तरह से आप ट्रिक भी यूज कर सकते हैं। स्क्रब को जब भी आप अपने चेहरे पे यूज करेंगे, जिनका स्किन सेंसिटिव है आप आधे मिनट तक स्क्रब करेंगे आप अपने गीले चेहरे पे। जिनका स्किन नॉर्मल टू ड्राई है वो एक से दो मिनट जो है दो मिनट तक स्क्रब कर सकते हैं। जिनका स्किन बहुत ऑयली है दो से तीन मिनट तक वो बहुत ही अच्छे से स्क्रब कर सकते हैं। ये तो रही बात चेहरे की, राइट, क्योंकि हमारा चेहरा जो है हमारे बॉडी के स्किन से थोड़ा सा बहुत सॉफ्ट एंड डेलिकेट होता है। बॉडी में भी स्क्रब आप इसको अगर लेके करते हैं आपके लिए बहुत अच्छे से असर वो करेगा। मान लीजिए कि कहीं आप बाहर जाते हैं, धूल मिट्टी तो आएगी ही बॉडी के ऊपर, धूप के वजह से भी आपका स्किन डार्क होने लग जाएगा, डैमेज होने लग जाएगा। तो हमारा चेहरे को जितना नीड है केयर की, वैसे ही हमारे बॉडी को भी है। आप अपनी बॉडी में हफ्ते में दो बार स्क्रब जो है आप हफ्ते में दो बार करेंगे, राइट। आप अपने बॉडी में जो स्क्रब है आप हफ्ते में उसको भी दो बार करके चलेंगे, दो से तीन बार कर सकते हैं बॉडी में। और आप अपना बॉडी पूरा वेट कर लीजिएगा। वेट करने के बाद चाहे you know गले के पास बहुत you know काला काला सा डस्ट आके बैठ जाता है, का गले के पीछे बहुत काला काला सा होने लग जाता है बहुत लोगों के, राइट। हाथ पैर जो है धूप की वजह से टैन हो जाते हैं, पैरों में भी वैसे ही होते, फिंगर्स के पास, you know ankle के पास बहुत ज्यादा होने लग जाता है। सो, आप इवन इसको as a body polishing scrub के तौर पे भी आप इसको यूज करिए और आपको हर you know हर हफ्ते आप इसको यूज करने लग जाएंगे दो दो बार करके। हर हफ्ते में दो बार आपको कुछ ही टाइम में ऐसा लगेगा, आप आफ्टर बिफोर पिक्चर जरूर रखिएगा, आपके पूरे डेड स्किन को ये हटाने का काम करेंगे। और जिनकी भी ये you know शिकायतें थी कि उनके जो एल्बो है, you know हाथ में यहाँ पे एल्बो जो है या फिर घुटने या फिर you know ankle area वो थोड़े से डार्क है, बहुत ज्यादा you know काला काला सा दिखने लग जाता है, बॉडी में काफी ज्यादा डस्की सा दिखने लग जाता है, आप इसको यूज करिए। उसके बाद बॉडी लोशन लगा लीजिए, बहुत ही अच्छे से वर्क करेगा। आप ये स्किन लाइटनिंग प्रॉपर्टीज भी आपको प्रोवाइड करने का काम करते हैं, राइट। इस तरह से आप उसको यूज कर सकते हैं। इनफैक्ट इनके साथ साथ यहाँ पे एक और हम प्रोडक्ट देखेंगे जो कि है हमारा new active energetic men fairness face wash, जो कि volcanic lava clay and aloe vera से बना हुआ है। क्लेंस करते हैं स्किन को बिना किसी इरिटेशन के और ये भी hundred you know hundred M L का है। और बहुत सारे मेल पर्सन की ये रिक्वायरमेंट थी कि you know mail के लिए एक अलग से प्रोडक्ट कंपनी को लॉन्च करना चाहिए। Uh, तो डेफिनेटली उनके स्किन को देखते हुए तो ऑब्वियसली कंपनी ने उनके सारे विश विश जो है उनको भी फुलफिल करने का काम किया है, राइट। सो यहाँ पे आप मेन फेयरनेस फेस वॉश जो है आप यूज कर सकते हैं for all the male person, right.
काफ़ी ज़्यादा powerful ingredient volcanic lava ash से बना हुआ है और ये डेफिनेटली हमारे स्किन को लाइट एंड ब्राइटन करता है। कॉम्प्लेक्शन जो डार्क होने लग जाते हैं, अब बहुत ज़्यादा बाहर धूप में, धूल मिट्टियों में रहेंगे, you know थोड़ा सा बाहर जाएँगे, ऑब्वियसली डस्ट तो आएगा ही चेहरे पे, तो कॉम्प्लेक्शन भी थोड़े डार्क होने लग जाएँगे, तो ये उनको भी लाइटन करने का काम करते हैं। एक्ने या फिर डार्क स्किन पैचेस, पिंपल हो गए या फिर स्किन में डार्क डार्क पैचेस होने लग जाते हैं, ये उनको भी ये दूर करते हैं। हेंस इम्पात विजिबली फेयरर और इवन टोन ब्राइटर स्किन बनाए रखने का काम करते हैं। इनके इंग्रेडिएंट इसमें वॉल्केनिक लावा क्ले और एलोवेरा एक्सट्रैक्ट दोनों ही ऐड किए गए हैं। आप जिस तरह से फेस वॉश करते हैं आपको उसी तरह से ही करना है, पूरे चेहरे को गीला करना है, थोड़ा सा फेस वॉश लेके थोड़ा सा एक्टिवेट कर लीजिए, बहुत अच्छा रिजल्ट चाहिए तो, राइट। और थोड़ा सा हाथ में मिला के देन उसके बाद अपने फेस में अच्छे से आप करके लगाइए, बहुत ही अच्छे से ये असर भी करेगा। इवन आपको लगता है आप दो तरीके से फेस वॉश और क्रीम लगा सकते हैं। सबसे पहला है थोड़ा सा हाथ में लेके आप इस तरह से मिला लीजिए और पूरे फेस में आप लगा सकते हैं। सेकंड जो तरीका है, आपको मटर के दाने के जितना लेना है, you know, और इनके साथ साथ कोई भी चीजों को आप सिक्स डॉट में करके लगाएँगे। सिक्स डॉट का मतलब होता है forehead, nose, chin area, neck area and both the cheeks area. अगर आप गिनेंगे तो वो सिक्स हो गया, सिक्स डॉट्स हो गए, राइट। कोई भी चीजें हम सिक्स डॉट में इसलिए करके लगाएँगे ताकि कभी-कभी जब हम न्यू न्यू लगाना स्टार्ट करते हैं कोई भी चीजों को, हमें पता नहीं चल पाता है, हम डायरेक्टली ऐसे लेके लगाते हैं तो कहीं ज्यादा कहीं कम लगने लग जाता है और जो भी लास्ट होगा वहाँ पे बहुत कम लग जाता है या फिर लगता है कि वहाँ पे लगा ही नहीं है। सिक्स डॉट इसलिए ताकि हर जगह इक्वली आपका प्रोडक्ट जो है वो लग सके, प्रोडक्ट की कमी ना हो, राइट। आप इस तरह से करके भी यूज कर सकते हैं, आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपने यहाँ पे men fairness face wash use कर लिया एंड मेल पर्सन के लिए यहाँ पे मेन फेयरनेस क्रीम भी है और ये ऑल टाइप स्किन के लिए है, ये भी हंड्रेड ग्राम के है। Should men use fairness cream? क्या मेल पर्सन को फेयरनेस क्रीम यूज करना चाहिए? चलिए देख सकते हैं हम लोग यहाँ पे, राइट। ये ऐसा कहीं नहीं लिखा हुआ है कि सिर्फ फीमेल को ही, विमेन को ही स्किन केयर की नीड है, मेल पर्सन को नहीं है। और अगर कोई ऐसा सोचते हैं कि सिर्फ you know जो क्रीम फेस वॉश हो गए ये सिर्फ फीमेल के लिए होते हैं, मेल के लिए फेस वॉश ये सारी चीजें, चेहरे साफ रखना, ये सारी चीजें इंपॉर्टेंट नहीं है, तो फिर से हमें सोचने की, उनको सोचने की बहुत ज्यादा जरूरत है। बिकॉज जो एवरेज मेल जो है वो स्पेंड करते हैं अपने ज्यादा से ज्यादा टाइम बाहर में।
धूप भी रहेंगे, बाहर जाएँगे you know बहुत सारी चीजों से एक्सपोज भी होंगे हार्श एनवायरनमेंट से। सो, यहाँ पे हम लोग बोल सकते हैं कि hence it's more likely not to visit doctor if at any symptom जब तक कोई you know ऐसे बहुत सीरियस हेल्थ कंडीशन इश्यूज नहीं हो जाते तब तक वो फिर जाते भी नहीं है किसी चीजों को you know check करवाने के लिए। सो, ये काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है और ये हम लोग हर कोई पर्सन जानते हैं कि मेल जो है उनके जो स्किन होते हैं वो थोड़े से थिक होते हैं, ये प्रूवन है। सो दैट मोस्ट मेन जो लाइक मेल पर्सन जो है उनके बहुत सेंसिटिव स्किन भी होते हैं फीमेल के अकॉर्डिंग, फीमेल के कंपैरेटिवली। तो मेल को भी ज्यादा नीड है, इक्वली नीड है अपने स्किन का मेंटेनेंस के लिए। सो keva kaipo industry जो है उन्होंने बहुत ही ज्यादा अच्छे से एक मार्वलस प्रोडक्ट लॉन्च किया है which is men fairness cream, right, जिसके वजह से बहुत सारे अपने स्किन को हेल्दी रख सके, नेचुरल बेनिफिट्स ले सके। सो kaipo men fairness cream जो है ये स्पेशली फॉर्मुलेट किया गया है मेल पर्सन के लिए। इसमें unique blend of herbal properties है, इसके अंदर एस पी एफ 15 भी है। एस पी एफ का फुल फॉर्म होता है सन प्रोटेक्शन फैक्टर और डेफिनेटली एस पी एफ 15 है, मतलब अगर आप बहुत धूप में नहीं रहते, आप थोड़ी देर के धूप में रहते हैं तो भी ये हमारे स्किन को बहुत अच्छे से असर करते हैं। हमारा जो बॉडी का जो नेचुरल जो you know S P F होता है वो खुद ही 5 से 10 होता है। ऐसा इसी वजह से हमने ये चीजें नोटिस की हैं कि जब हम धूप में जाते हैं, धूप में जाते ही हमारे चेहरे काले नहीं पड़ते हैं, क्योंकि हमारा खुद का बॉडी का जो एसपीएफ है वो 5 टू 10 है, राइट। तो उसके बाद जब 10 मिनट बाद होते हैं या फिर थोड़ी देर बाद हमारे स्किन काले पड़ने लग जाते हैं, right, just because of this problem. तो इस वजह से अब यहाँ पे आप अगर ज्यादा देर का धूप में नहीं रहते हैं, आप थोड़ी देर भी रहेंगे तो इसमें एस पी एफ 15 आप यूज कर सकते हैं। अगर आप बहुत देर के धूप में रहते हैं तो आपको अलग से सनस्क्रीन लगाने की जरूरत है। सो, इसमें एस पी एफ 15 है एंड ये गुडनेस ऑफ लिकोराइस जिसको हम लोग मुलेठी भी बोलते हैं, ऑरेंज है इसके अंदर, विटामिन सी काफी अच्छी खासी मिलेगी एंड व्हाइट पेपर है ताकि हमारी स्किन को ये ब्राइट कर सके, बहुत brightening, energising and moisturising effect provide कर सके, ये हेल्दी ग्लो स्किन प्रोवाइड कर सके, राइट। इनके यहाँ पे हम लोग इस क्रीम को लगाने से क्या फायदे हो सकते हैं यहाँ पे देख सकते हैं। ये हमारे स्किन को, मेल के स्किन को बेसिकली जो टफ स्किन उनकी जो होती है, एक पावरफुल बेनिफिट प्रोवाइड करते हैं, जैसे कि विजिबल रेडियंस, ये रिड्यूस करते हैं, कंट्रोल करते हैं एक्सेस ऑयल को भी, ताकि बहुत ऑयल ना हो, ताकि डस्ट आके बैठे ना, स्किन ना काला पड़ने लग जाए।
धूप के वजह से जो स्किन काफी ज्यादा you know काली पड़ रही है, ये उनको भी हेल्प करते हैं, एनर्जाइज करते हैं स्किन को, इनके साथ साथ ग्लोई स्किन बनाते हैं। और जिनको भी लगता है कि उनको डार्क स्पॉट्स हो गए हैं और ब्लैक हेड्स होने लग गए हैं किसी मेल पर्सन को, तो ये उनके लिए भी काफी अच्छे से हेल्प करती है। और जैसे ही आप इस क्रीम को लगाते हैं, कुछ हफ्तों तक भी लगाते हैं, आपको कुछ ही दिनों में इसके रिजल्ट दिखने लग जाएँगे कि आपको ये इंस्टेंट स्किन लाइटनिंग इफेक्ट जो है ये प्रोवाइड करती है। आपने क्या करना है, आप अपने फेस को वॉश करने के बाद मेन फेस वॉश जो है उससे फेस वॉश कर लेंगे। थोड़ा सा क्रीम लेके पूरे फेस में टिल नेक तक आप इसको यूज कर सकते हैं। डेली डेली आप इसको यूज करेंगे, जो आपके स्किन के लिए बहुत ही अच्छे से हेल्प करेंगे। And this is one of the another product which is Kaipo seaweed acne clarifying face cream, जो कि रिड्यूस करते हैं एक्ने एंड स्कार को, और ये क्लियर स्किन ग्लो के लिए पाए जाते हैं। सो, इनके यहाँ पे हम लोग देख सकते हैं सीवीड एक्सट्रैक्ट जो है ये पिंपल्स को, ये you know उनके जो इन्फ्लेमेशंस है, क्योंकि इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज है, ये ऑयल को, एक्सेस ऑयल को दूर करते हैं और ये प्रिवेंट करते हैं ताकि पिंपल ऐसे कोई भी चीजें ना हो सके। इसको जो यूज करने का जो तरीका है, फेस वॉश करने के बाद जहां भी पिंपल है थोड़ा सा साफ फिंगर टिप में लेके वहां पे अच्छे से लगाना है, और जहां पिंपल के दाग है उसके ऊपर भी अच्छे से लेके लगाना है। आप इसको यूज कर सकते हैं दिन में दो बार, सुबह में और रात में सोने से पहले जरूर यूज करना है। आपको कुछ ही दिन में लगेगा कि आपके जो पिंपल बहुत ज्यादा हो गए हैं वो पूरे कम होने लग गए हैं, और जो पिंपल के दाग जो है वो आपको धीरे धीरे करके जो बहुत ज्यादा होने लग जाता है, डार्क होने लग जाते हैं पिंपल के दाग, ये बहुत डार्क ना हो, बहुत जल्दी चले जाए, उसके लिए हेल्पफुल भी रहते हैं। सो, इस तरह से इसको यूज करने की जरूरत है। सो, ये प्रोडक्ट जो है जिनको पिंपल है या फिर उनके दाग है, ये प्रोडक्ट उन लोगों के लिए बहुत ही अच्छे से हेल्प करते हैं। Collagen booster age defining face cream, one of the best product इसको हम लोग बोल सकते हैं, इस वजह से क्योंकि ये रिड्यूस करते हैं साइंस ऑफ एजिंग, तो इसको हम लोग एंटी एजिंग क्रीम भी बोल सकते हैं। ये youthful glow and with you know hyaluronic acid इसमें है। हाइलुरोनिक जो है ये एंटी एजिंग के लिए बहुत ही अच्छे से हेल्प करते हैं। ऑल टाइप स्किन के लिए है, कोई भी स्किन यू नो टाइप वाले लोग इसको यूज कर सकते हैं। बस अगर आप ट्वेंटीज के हो गए हैं, आप ट्वेंटीज से ही इसको यूज करना स्टार्ट कर सकते हैं, राइट right? सो जिसके वजह से इन फ्यूचर, मतलब ये हमारी स्किन uh, को रीप्रोग्राम करने का काम करती है, right. In future drastic condition में झुर्रियां, छाइयां, फाइन लाइन, रिंकल्स ना आए, उसके लिए हेल्प करेंगी। और जो ऑलरेडी हो गई हैं बहुत ज्यादा, you know face सैग होने लग गया है, इलास्टिन लूज होने लग गई है, स्किन लूज होने लग गया है, तो ये उनको भी टाइटन करके रखने का काम करते हैं, उनको भी धीरे धीरे करके रिड्यूस करते हैं।
सो that कि हमें यंगर लुकिंग स्किन बनाए रखने का काम करे। और इसके अंदर जो हैल्यूरोनिक एसिड है, हैल्यूरोनिक एसिड की वजह से ये जो प्रोडक्ट है ये वेटलेस मॉइस्चराइजर का काम करेगा। मतलब जिन लोगों को ऐसा लगता है कि हम कोई भी ऐसी चीजें क्रीम नहीं लगाएँगे जो चिपचिपी लगती हो, थोड़ी सी स्टिकी लगती हो, तो ये उन लोगों के लिए एक परफेक्ट प्रोडक्ट है। ये आपको बिल्कुल भी चिपचिपा सा चेहरा नहीं देता है, ये बहुत ही अच्छे से वर्क करता है। और ये जब क्रीम आपने इसको जब यूज किया होगा तो हर किसी को ये पता होगा, इसको यूज करने से स्किन जो है ये रोजी ग्लोई स्किन जैसा दिखने लग जाता है, बहुत ही अच्छे से ये असर भी उस तरह से करता है, राइट। लाइट पिंकिश इसका हम लोग बोल सकते हैं, कल बहुत ही अच्छे से वर्क करते हैं, दिन में दो बार इसको यूज कर सकते हैं। Next product is dual action sunscreen, S P F thirty, P A double plus, U V A और यू वी बी रे से हमें प्रिवेंट करता है। पी ए का मतलब है प्रोटेक्ट अगेंस्ट, राइट। सो ये हमें हेल्प करते हैं और डबल प्लस है तो मतलब और ज्यादा अच्छे से हमारे स्किन को प्रोटेक्ट करते हैं सन से, against sun, right. Light texture रहेंगे, नॉन ग्रीसी रहेंगे, बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं लगेगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों की रिक्वायरमेंट होती है कि you know like चेहरे चिप चिप बहुत ज्यादा स्टिकीनेस काफी ज्यादा लगने लग जाती है, तो ये नॉन ग्रीसी फॉर्मूला है। ये यूवीए रेज और यूवीबी रेज दोनों से ही प्रिवेंट करती हैं। यूवीए रेज इतने ज्यादा हार्मफुल होते हैं जो कि हमारे डीएनए को भी डैमेज कर सकते हैं और इनके साथ साथ ये बहुत ज्यादा इश्यूज होने लग जाते हैं। यूवीबी रेज हमारे स्किन को इमीडिएटली डार्क करने लग जाता है, इसीलिए हमें लगता है कि हमारा स्किन काला पड़ने लग गया है। कुछ कुछ रेज इतने ज्यादा हार्मफुल होते हैं जो कि हमारे कैंसर, स्किन कैंसर होने के भी चांसेस होते हैं। यूवीए रेज जरूरी नहीं है कि आप धूप में जाके हम खड़े रहेंगे बैठेंगे तो ही हमें होगी। जो खिड़कियों से उसको धूप की जो किरणें भी आ रही हैं वो उसको हम लोग यूवी ए रेज में कंसिडर कर सकते हैं, वो भी हमारे स्किन को डैमेज कर सकते हैं, राइट। सो ये हमारे स्किन को बहुत ही अच्छे से हेल्प भी करने का काम करेंगे एंड डेफिनेटली हेल्प करते हैं। जैसे सनबर्न अगर किसी को हो गया है या फिर डिक्रीज करते हैं risk of skin cancer, like sunburn, like skin reaction होने लग गए हैं कॉज बाय कुछ मेडिकेशंस के वजह से, ये उनके लिए भी हेल्पफुल है। ऑयल फ्री लुक रहेगा, बिल्कुल भी चिपचिपा सा नहीं लगेगा और definitely S P F thirty P A double plus है इसके अंदर। ये लाइट स्किन बनाए रखने का काम करती है, सन डैमेज जो टैनिंग हो गई है उनको भी प्रिवेंट करने के लिए हाईली रिस्पॉन्सिबल है। जब भी हम लोग इसको यूज करेंगे, घर से निकलने से 15 से 20 मिनट पहले आप अपनी बॉडी में सनस्क्रीन लगा सकते हैं। और सनस्क्रीन में कहीं भी नहीं लिखा हुआ है कि ये सिर्फ और सिर्फ you know.
लाइक हम चेहरे पे ही लगाए, पूरे बॉडी के सारे पार्ट्स में you know धूप की किरणें आती हैं, फेस पे भी, गले पे भी, हैंड में भी, लेग में भी, राइट। और जो भी एक्सपोज्ड बॉडी एरिया है आप वहाँ पे सनस्क्रीन लगा सकते हैं। हाथ पैर में भी लगाएँगे ताकि हमारा स्किन जो है धूप में और ज्यादा काला ना पड़े, डार्क ना हो। और अगर हो गया है पहले से जो ये, उसको भी धीरे धीरे करके लाइट करने का काम करते हैं। तो इसको रेगुलर यूज करना इम्पोर्टेंट है। और क्योंकि हमने यूवी रे ए रेस के भी बारे में यहाँ पे जाना, तो सिर्फ धूप में ही जाने से सनस्क्रीन नहीं लगाना है। आप अपने घर पे भी रहते हैं दिन में, तो दिन में भी आपको सनस्क्रीन लगाने की बहुत ज्यादा जरूरत है, इवन आप घर पे रहते हैं तो भी, right. So this is all about, यहाँ पे हमने यहाँ डिस्कशन किया ये सारे प्रोडक्ट्स के बारे में। और ये सारे ही जो प्रोडक्ट है अभी हमारे ऑफर्स में चल रहे हैं, जो कि हम लोग यहाँ पे बोल सकते हैं you know buy one get two के ऑफर्स में चल रहे हैं मोस्ट ऑफ द चीजें। सो आप ज्यादा से ज्यादा इनको अवेल कर सकते हैं ताकि ऑफर्स को हम ग्रैब कर सके, हमारे पास एडिशनल प्रोडक्ट्स भी हो और इनके साथ साथ हम अपने बिजनेस को भी बहुत अच्छे से इंक्रीज कर सके। और जो हमारा स्टॉक पॉइंट है, हमारे स्टॉक पॉइंट में भी हमारे जो ये प्रोडक्ट्स है, हम अपनी प्रोडक्ट की अवेलेबिलिटी हमेशा बनाए रखें ताकि हमें आगे चल के कोई भी दिक्कतें ना हो, right. So if anyone is having any query with the product, अगर आपको इन प्रोडक्ट से रिलेटेड कोई भी क्वेरी है, कोई भी क्वेश्चन है, आप चैट बॉक्स में लिख सकते हैं। आपको आज का सेशन कैसा लगा, आप अपने रिव्यूज जो है, फीडबैक जो है, आप चैट बॉक्स में लिख के बता सकते हैं। जैसे कि आज हमने यहाँ पे papaya scrub, S P F thirty, vitamin C face wash के बारे में डिस्कशन किया, seaweed acne clarifying face cream, collagen cream के बारे में हम लोगों ने यहाँ पे डिस्कशन किया। सो मेनली ये सारी जो चीजें हैं, और हमारा मेन फेयरनेस फेस वॉश हो गए, uh, ये सारी जो चीजें हैं बहुत ही अच्छे से अभी क्रीम भी हो गए इंक्लूडिंग, अभी ये ऑफर में चल रहे हैं। सो ज्यादा से ज्यादा हम इनको अवेल कर सकते हैं, इनका एडवांटेज ले सकते हैं और अपनी स्किन को बहुत ही ज्यादा अच्छा रख सकते हैं, क्योंकि स्किन हमारे बॉडी का एक ऐसा इंपॉर्टेंट पार्ट है जिसको हेल्दी रहना इंपॉर्टेंट है। और जो हमारा स्किन है वो हमारे पूरे अपीयरेंस को एनहांस करने का, हमारा जो एटीट्यूड, हमारा जो अपीयरेंस है उसको पॉजिटिव रखने में बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहता है और कॉन्फिडेंट रखने के लिए भी हेल्पफुल रहता है, right. So let me see in the chat box then.
एग्जैक्टली देवराज सर, यहाँ पे जो आपने लिखा है कि ये जो प्रोडक्ट्स जो आज हमने यहाँ पे देखे, इनके स्पेसिफिकेशंस हमने यहाँ पे देखे, बेनिफिट्स से सारी चीजें, सो ये सारे प्रोडक्ट्स जो है हम यूज कर सकते हैं, तो आप इजीली उनको दे सकते हैं, बहुत ही अच्छे से हेल्पफुल भी ये रहेगा, बहुत अच्छे से वर्क करेगा। जिनका स्किन स्पेशली डार्क होने लग गए हैं, डैमेज होने लग गए हैं, हमारी बॉडी को एक्सटर्नल और इंटरनल केयर की बहुत ज्यादा जरूरत है। So definitely you can recommend this product. Thank you so much Gauri ma'am. गर्मी में लगाने से बहुत पसीना आता है। मैम यहाँ पे डिपेंड करता है कि आपका स्किन का टाइप क्या है और आप कौन सा प्रोडक्ट यूज कर रहे हैं। हो सकता है कि आपका you know गर्मी में पसीने तो सबको ही आते हैं, ये कॉमन सी चीजें हैं, पसीना आना you know अच्छी बात है, लेकिन अगर आपको बहुत ज्यादा हद से ज्यादा पसीने आ रहे हैं, ऐसा कुछ भी है, तो हो सकता है कि आपको you know thyroid की प्रॉब्लम हो। सो एक बार आप चेक करवा लीजिएगा, राइट। सो uh, ये क्योंकि उनके भी ये सिम्टम्स होते हैं, राइट, तो एक बार आप चेकअप करा लीजिएगा। लेकिन पसीने अगर ऐसे बहुत ज्यादा वैसा कुछ नहीं है, पसीना आना अच्छा बात है। नॉर्मली अगर पसीने आपको लगता है कि बहुत ये सारे पसीने आ रहे हैं, तो आ, कोई चीज लगाने की वजह से आपको पसीने बहुत ज्यादा आ रहे हैं, तो आप हो सकता है कि आपका स्किन ऑयली होगा और आप ड्राई स्किन वाला प्रोडक्ट लगा रहे होंगे, बहुत स्टिकी वाला प्रोडक्ट लगा रहे होंगे। सो, अगर आपका ऐसा रहता है तो आज हमने यहाँ पे जो collagen skin you know collagen boosting cream के बारे में यहाँ पे डिस्कशन किया, वो बिल्कुल भी चिपचिपा नहीं है, वो वेटलेस मॉइस्चराइजर है, बहुत थोड़ा सा you know like बहुत थिन उसका टेक्सचर है, आप वो लगाइए। या फिर आपके पास यहाँ पे ऑप्शन है, कल भी हम लोगों ने डिस्कशन किया था, कैलामाइन लोशन। कैलामाइन लोशन जो है वो भी अभी ऑफर में चल रहा है, राइट। सो आप उसको भी लगा सकते हैं। आपको वो लगाने की वजह से कैलामाइन लोशन, क्योंकि वो एक्सेस ऑयल को भी कंट्रोल करता है और आपको लगता है कि चेहरा बहुत अगर चिपचिपा सा लग रहा है तो वो मैटिफाइंग असर भी करता है कैलामाइन लोशन, तो आप कैलामाइन लोशन भी लगा सकते हैं, वो आपके स्किन के लिए बहुत अच्छे से हेल्पफुल रहेगा। पिगमेंटेशन के लिए क्या यूज करें? पिगमेंटेशन के लिए हम लोगों ने यहाँ पे देखा कि आप एक्ने क्लैरिफाइंग फेस क्रीम जो है, सीवीड क्रीम जो है आप वो लगा सकते हैं कि अगर पिगमेंटेशन you know काफी ज्यादा हो गई है पिंपल की वजह से तो आप यूज कर सकते हैं। लेकिन अभी आपको अगर पिंपल नहीं है, सिर्फ आपका बहुत दाग हो गया है चेहरे पे, आप vitamin C face wash use कर सकते हैं।
विटामिन सी फेस वॉश के बाद आप बहुत ही अच्छे से एंटी मार्क्स क्रीम जो है हमारा, आप एंटी मार्क्स क्रीम यूज करिए। आप अपने you know marks के ऊपर बहुत अच्छे से लगा सकते हैं ये। और कहीं अगर बाहर धूप में जाते हैं आप तो सनस्क्रीन लगा लेंगे। ये आप दिन में करेंगे। रात में सोने से पहले फेस वॉश लगा लीजिए, विटामिन सी फेस वॉश करके एंटी मार्क्स क्रीम लगा लीजिए। ये आपके दाग को धीरे धीरे करके कम करने का काम करेंगे, राइट। हफ्ते में एक से दो बार आप स्क्रबिंग करिए ताकि आपका डेड स्किन जो है, जो दाग हुआ है वो तो ऊपर के लेयर में है, राइट, अंदर से लेकिन हुआ है, राइट, तो उसको जाने में बहुत टाइम लगेगा, कितने लेयर तक डीप है क्या है वो तो डिपेंड करता है। सो, हम लोग जब स्क्रबिंग करते रहेंगे, डेड स्किन जो है वो जाते जाएगा जाते जाएगा, तो दाग आपके लाइट होते जाएँगे, राइट। तो वो आप करेंगे। और स्किन लाइटनिंग फेशियल किट आप इनके कॉम्बिनेशन करके लगाइए, आपके लिए बेटर रहेगा। अगर इंटरनल की बातें करें हम लोग तो एक स्किन हेल्थ सिरप करके आता है, आप स्किन हेल्थ सिरप भी आप इंटेक करिए, वो भी बहुत अच्छा रहेगा। तो इनके कॉम्बिनेशन आप करके यूज कर सकते हैं। और अगर वो दाग छाइयों जैसे या फिर you know बहुत सारे बहुत बढ़ते जा रहे हैं तो हार्मोन डिसबैलेंस होना लिवर इशू के वजह से भी होता है। Hormone balance, skin health syrup और ये एक्सटर्नल प्रोडक्ट आप इस तरह से यूज कर सकते हैं। Thank you so much ma'am, I believe कि आपको आंसर मिल गया होगा। विंटर सीजन और समर सीजन में हमारे स्किन का टेक्सचर जो है वो दोनों अलग रहता है मोस्ट ऑफ द टाइम बहुत लोगों का, और कुछ कुछ लोग बहुत रेयर ऑफ द रेयर कुछ परसेंट ऐसे लोग भी होते हैं जिनका स्किन you know बहुत ऑयली है तो वो ठंडियों के टाइम में भी उनका स्किन ड्राई नहीं होता है, लेकिन ऑयली नहीं होता है, नॉर्मल हो जाता है, राइट। सो वैसे भी बहुत सारे लोग होंगे। सो डेफिनेटली आज जो हमने यहाँ पे प्रोडक्ट के बारे में डिस्कशन की है ये ऑल टाइप स्किन के लिए है, ऑयली हो ड्राई हो, आप बहुत अच्छे से प्रोडक्ट दे सकते हैं। तो डेफिनेटली ये प्रोडक्ट जो है आप कोई भी स्किन टाइप वाले लोगों को दे सकते हैं। तो ऑयली ड्राई इसमें दोनों ही कंसिडर होते हैं। So I hope Devraj sir you got the answer and thank you so much everyone. Good to know कि आप लोगों को सेशन काफी बेटर लगा, काफी अच्छा लगा, और हमेशा हमारी कोशिश रहेगी कि uh, काफी फ्रूटफुल, काफी ज्यादा you know informative हम लोग यहाँ पे सेशन को रिप्रेजेंट करें। सो, फिर मिलेंगे हम लोग एक यूनिक टॉपिक के साथ, एक काफी ज्यादा इंफॉर्मेटिव सेशन के साथ। सो, तब तक के लिए thank you so much all, stay safe, stay healthy, thank you so much everyone.